नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आप देख रहे हैं कि एकदम से ठंड जो है अपने पीक पे जा चुकी है, यानी इस टाइम में यदि हम अपने अपने टर्टल या टॉर्टोइस की केयर नहीं करी तो आप ये मान के चलिए वो एकदम से खाना पीना छोड़ देंगे या उनकी मॉर्टेलिटी भी हो सकती है। इसलिए हमें कुछ ऐसे स्टेप्स उठाने चाहिए अपने टर्टल या टॉर्टोइस के लिए ताकि हम उनको पूरी सर्दी स्वस्थ रख सकें। देखिए, जैसे जैसे सर्दी बढ़ती जाएगी ऑटोमेटिक आपको पता है इनकी बॉडी की मूवमेंट्स यानी इनके जो ऑर्गन्स है वो धीरे धीरे काम करना बंद कर देंगे। इनका जो मेटाबॉलिज्म है इतना स्लो हो जाएगा कि आपका टर्टल हो चाहे टॉर्टोइज एक कोने में बैठा रहेगा, एक कोने में बैठा रहेगा, उसके साथ साथ और इसकी बॉडी में कोई मूवमेंट नहीं होगी, क्योंकि जब मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है तो ये क्या करते हैं कि बॉडी की एनर्जी को यूटिलाइज नहीं करते हैं, यानी ये उसी अवस्था में पूरे अगले आने वाले दो तीन महीने उसी अवस्था में निकाल देंगे। लेकिन हमें क्या-क्या प्रिकॉशंस रखनी चाहिए कि इस दौरान, क्योंकि जब वो हिलेगा डुलेगा नहीं तो बहुत से ऐसे हैं, बहुत से जानवर उस पर अटैक भी कर सकते हैं, उससे बचाव के लिए हम क्या करेंगे। दूसरा, हम मेंटेनेंस डाइट के तौर पर हम क्या देंगे, क्योंकि ऐसी अवस्था में यदि हमने मेंटेनेंस डाइट डॉट डाइट नहीं दिया तो आप ये मान के चलिए जो कछुए कमज़ोर होते हैं, देखिए जो बहुत ज़्यादा हेल्दी टर्टल या टॉर्टोइज होते हैं उनकी बॉडी में एक्सेस फैट डिपॉजिट होता है, वो तो इस सर्दी के पीरियड को या इस सर्दी के जो झटका है इसको झेल पाते हैं। लेकिन जो वीक होते हैं, कमज़ोर होते हैं टर्टल टॉर्टोइज, वो इस सर्दी को झेल नहीं पाते हैं। धीरे धीरे आप ये मान के चलिए कि आने वाले दो तीन महीने में ऑटोमेटिक उनकी डेथ हो जाती है। इसलिए हमें दोनों का ध्यान रखना है, जो कमज़ोर है उसका भी, जो हेल्दी है उसका भी, और दोनों को मेंटेनेंस डाइट के दौर पे हमें कुछ ऐसे स्टेप्स उठाने पड़ेंगे जो कि हमें रोजाना फॉलोअप करने पड़ेंगे ताकि उसके शरीर की ऊर्जा मेंटेन रहे। भले ही वो कोई मूवमेंट नहीं करेगा, लेकिन उसको मेंटेनेंस डाइट के तौर पर यानी उसको जिंदा रखने के लिए हमें उसको ऐसे कुछ स्टेप्स फॉलोअप करने पड़ेंगे कि आपका कछुआ सर्दी के अंदर यदि उसी अवस्था में भी रहता है, अगले दो तीन महीने तक कुछ नहीं खाता है तो भी जिंदा रहे। उसके लिए करना क्या है, आप कोशिश कीजिए कि जहां पर आपका कछुआ है, एक तो वहां पर सबसे पहले आप उसको यूवी लाइट का एक्सपोजर आप देना शुरू कर दें। देखिए जी, यूवी लाइट जो है 25 वोल्ट की और 50 वोल्ट की अवेलेबल है। यदि आपको लगता है कि आपके पास नंबर ऑफ टर्टल या टॉर्टोइज ज़्यादा है, एक से ज़्यादा है, तो आप 50 वोल्ट की जो है यूवी या यूवी लाइट का जो है आप चुनाव कीजिए। और उसमें क्या है, उसका जो डिस्टेंस होना चाहिए टर्टल की बॉडी से लाइट के बीच में 15 से 18 इंच के बीच में डिस्टेंस होना चाहिए, क्योंकि अगर हम ज़्यादा नज़दीक रखेंगे, क्योंकि टर्टल अपने आप से कोई मूवमेंट नहीं कर पाता है, उसकी स्किन भी जो है कई बार जल पाती है। इसलिए जो 15 से 18 इंच का जो डिस्टेंस होता है टर्टल और लाइट के बीच में, ये सबसे आप कह सकते हो एक आइडियल डिस्टेंस आप इसको कह सकते हैं। और इस डिस्टेंस पे आपका टर्टल या टॉर्टोइज दोनों बहुत ही कंफर्टेबल रहते हैं, आराम से उस डिस्टेंस पे बैठे रहते हैं।
यूवी यूवी लाइट का क्या होता है कि ये टर्टल की बॉडी में हीट रेगुलर देते रहते हैं। उससे क्या है, जो सर्दी है, पीक है, सर्दी से बचने में उनकी काफ़ी मदद करते हैं। दूसरा, कैल्शियम फास्फोरस का एब्जॉर्प्शन इनकी बॉडी में रेगुलर होता रहता है और जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं, आपको पता है उस इंटरनल ऑर्गन्स को वर्क करने के लिए थोड़ा सा यू यूवीबी लाइट भी चाहिए होती है। यदि हम उसको आर्टिफिशियली लाइट प्रोवाइड नहीं करेंगे तो आप ये मान के चलिए कि आपका टर्टल धीरे धीरे ऑटोमेटिक उसके ऑर्गन्स एकदम से काम करना बंद कर देंगे। पहला स्टेप तो आपने करना है कि यूवी यूवी लाइट आपने डेली उसको हिट देना है। दूसरा, आपने टर्टल या टॉर्टोइज दोनों की ह्यूमिडिटी को मेंटेन करना रेगुलर जरूरी है। भले ही वो खाना नहीं खा रहे हैं, लेकिन आपको पता है जब लाइट की हीट पड़ती है तो उनकी बॉडी में से कुछ ना कुछ पानी एवेपोरेट होता है, यानी पानी का बैलेंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे में हमने करना क्या है, रोज़ सुबह 15 मिनट और रोज़ शाम को 15 मिनट, यानी दिन के दो टाइम आपने अपने टर्टल या टॉर्टोइज को वार्म वाटर में उसका जो नीचे का बॉडी लेवल है उसको केवल डिप करना है, उसको छोड़ देना है। उस दौरान टर्टल पानी पी भी सकता है, नहीं भी पी सकता, दोनों ऑप्शन है। लेकिन अक्सर ऐसे में देखा गया है कि वो अपनी बॉडी का मॉइस्चर लेवल मेंटेन करने के लिए टेल से जो है पानी को सक कर लेते हैं। और ऐसे में यदि हम पानी के साथ साथ यदि हम कैरेट जूस मिक्स करके देंगे तो आप ये मान के चलिए विटामिन ए भी उसकी बॉडी में जाएगा। और आपको पता है विटामिन ए उसके स्किन के लिए, उसके इंटरनल ऑर्गन्स को वर्क करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए यदि 50% वाटर और 50% कैरेट जूस मिक्स करके यदि हम अपनी टर्टल या टॉर्टोइज को 15 मिनट डिप करते हैं तो ऑटोमेटिक ही उसकी एनर्जी को बूस्टअप करता है और आपका टर्टल पूरी सर्दी हेल्दी रहता है। मतलब आप ये मान के चलिए आप उसको इनडायरेक्ट लिक्विड डाइट दे रहे हैं ताकि जब सर्दी के बाद गर्मी के मौसम की शुरुआत होगी उस टाइम आपका टर्टल बिल्कुल हेल्दी उठेगा, यानी उसमें कोई कमजोरी आपको देखने को नहीं मिलेगी। इसलिए इस प्रोसेस को सुबह और शाम दो टाइम 15-15 मिनट के लिए डिप कीजिए। Vitamin A plus liquid diet indirect form में अपने टर्टल या टॉर्टोइज को देने का ये तरीका है, आप इसको फॉलोअप कीजिए। आप और एक चीज़ और कर सकते हैं, कैल्शियम और विटामिन की दो दो ड्रॉप जिस कैरेट के जूस और वार्म वाटर में आप उसको डिप कर रहे हैं, यदि आप उसमें डिप कर देंगे, उसमें मेडिसिन मिक्स कर देंगे तो ऑटोमेटिक वो भी उनकी बॉडी के अंदर पानी के थ्रू या एब्जॉर्प्शन के थ्रू चली जाएगी, जो कि उनको हेल्दी रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। आप एक चीज़ और कर सकते हैं, क्योंकि विटामिन ए कैरेट में सबसे ज़्यादा होता है और विटामिन ए जो है पपीते के अंदर भी बहुत ज़्यादा होता है। आप इसमें कर सकते हो, कभी-कभी बीच में 2-4 दिन में एक बार आप पपीते को मैश करके पानी के अंदर मिक्स करके पपीते का जूस बना करके पपीते के जूस में भी आप डिप कर सकते हैं, जो कि टर्टल या टॉर्टोइज दोनों की लिक्विड डाइट के तौर पे या उसको सर्दी में जिंदा रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ऐसा करने से क्या होता है, यदि आप ये चीज़ें नहीं करोगे तो आप ये मान के चलिए कि टर्टल्स की आईज में सूजन आना बहुत कॉमन बात है। मतलब उसकी दोनों आंखें इतनी सूज जाएगी, उसकी पूरी बॉडी में कई बार स्वेलिंग आ जाती है विटामिन ए की कमी के कारण। यदि आप ये प्रोसेस को फॉलोअप करते रहेंगे तो आपका टर्टल आईज बिल्कुल शाइनिंग करती नजर आएंगी, आईज में कोई वाटरी डिस्चार्ज नहीं होगा और आपका टर्टल जैसे ही मौसम में बदलाव होगा, जैसे ही एकदम ऑटोमेटिक वेदर 25 से 26 के करीब चला जाएगा, सर्दी जैसे ही खत्म होगी, गर्मी की शुरुआत होगी, एकदम से अपने आप से खाना शुरू कर देगा। और यदि आप ये चीज़ें नहीं फॉलो करोगे तो गर्मी की शुरुआत के बाद भी आपका कछुआ अगले 2-3 महीने खाना नहीं खाएगा। और ऐसी स्थिति में क्योंकि हमने उसको मेंटेनेंस डाइट के तौर पे कभी भी कुछ उसको फॉलोअप नहीं किया था, इसलिए ये चीज़ें यदि स्टेप आप फॉलो करेंगे तो जब आपका कछुआ सर्दी में से नींद में से जागेगा और गर्मी में जा करके आप देखेंगे कि 2 या 4 दिन में जैसे हम उसको वार्म वाटर में रखना शुरू करेंगे, भागना दौड़ना शुरू कर देगा, उसके सामने जो भी उसका फेवरेट फूड आप रखेंगे ऑटोमेटिक खाना शुरू कर देगा। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि सर्दियों के अंदर हमें कछुओं की देखभाल कैसे करनी है। मतलब आप ये मान के चलिए कि हमने उसको मेंटेन कैसे करना है, उसको कैसे जिंदा रखना है ताकि इस पूरी सर्दी हम उसकी लाइफ को बचा सकें। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।